दोस्तो आप लोग तो जानते ही चाइना में रहने वाले लोग लटपग हर चीज़ को खा लेते हैं शायद इक कोई चीज ऐसी बची होगी जिसे चाइना की लोग नहीं खाते होंगे दोस्तो एक मशली ये जो जापाने पाई जाती है जिसे फुगू फिस नाम से जाना जाता है आपको बता दो कि ये इस मशली में जहर पाया जाता है और चाइनीज लोग इस मशली को भी खाते हैं दोस्तों क्योंकि इसमें जहर पाय जाता है इसलिए इस मचली को जो लोग पका कर खाना जायते हैं उन्हें 11 साल की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है और उसके बाद ये चैनिज लोग उस मचली को खा सकते हैं ऐसी इस नॉलिजबल वीडियो को देखने के लिए अभी इस चैनल को तुरंत से अफ्टाइब करें